कि आप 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 कि आप कि आप कि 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 स्प्रिंग में कि देखो बच्चों कि स्प्रिंग की खासियत क्या है कि यह जो स्प्रिंग है दोस्तों इस स्प्रिंग को अगर हमने खीचा इलॉंगेट किया मान लो ओके तो यह पहले यहाँ पर थी यह इसकी अन्स्ट्रेच्ट पोजिशन है यहां से हमने फोर्स लगा के इसको खीचा यह एक्स्टर्नल फोर्स हमने लगाया हां तो हमने जितना एक्स्टर्नल फोर्स स्प्रिंग को लगाया उतना ही इक्वल एंड अपोजिट फोर्स उसके अंदर सेटप हो जाता है हां उसको कहा जाता है स्प्रिंग फोर्स तो spring force जो है इसको FR restoring force कहा जाता है यह FR का मतलब है restoring force restoring क्यों बोलते हैं इसको restoring का मतलब है कि हमने बाहर से इसको इसका shape बदलने पर मजबूर कर दिया तो यह अब अपने shape को size को original position पे लेके आने के लिए restore करने के लिए force लगता है इसको कहा जाता है restoring force restore है न फिर से वापस अपनी जगवा पर लाना ऐसे force को restoring force कहा जाता है यह restoring force न किवल elongation में लगता है बलकि अगर हमने इसको compress कर दिया अपने original position से तो यह इसकी original position थी यहां से हमने इसको दबाया तो यह अंदर आया तो external force लगा इधर तो इसके exactly opposite direction में कौन लगेगा restoring force लगेगा यह बात समझ में है आई की नहीं आई बोलो इसके है यह elongation हुआ क्या हुआ elongation है ना तो यह elongation है तो elongation अगर होगा तो external force इधर है उसके opposite में लगेगा restoring force अगर compression किया यह है compression तो compression में भी हमने external force लगाया towards left तो restoring force लगा towards right तो restoring force का जो direction है तो वो external force के opposite में होता है या फिर ऐसा भी बोल सकते हो कि it is towards this position called as mean position ठीक है नाव अब spring में यह देखा गया कि spring की एक खास property है कि इसका यह जो position है यह mean position है इसका में पॉजिशन मतलब जहां पर वह elongated भी नहीं है compressed भी नहीं है relaxed पॉजिशन में पॉजिशन मतलब relaxed पॉजिशन है इसकी ओके यह यह relaxed पॉजिशन या मीन पॉजिशन से इसका displacement अगर है मान लो x हमने इसको आगे खींचा कितने से x इतने displacement से खींचा तो यह देखा गया कि displacement हुआ right में restoring force लगा left में तो it was seen that restoring force is directly proportional to minus of x restoring force is directly proportional to minus x minus x q minus x q क्यों कि displacement का direction जिदर है उसकी opposite direction में है restoring force ठीक है जैसे जैसे displacement बड़ेगा वैसे वैसे restoring force भी बड़ेगा जैसे पर एक्जामपल अगर मान लो कि यहां पर एक छोटा सा पत्थर एक छोटा एक stone हमने यहां पर लगाया और इसको थोड़ा सा पीछे compress किया और छोड़ दिया तो वह पत्थर आगे जाएगा जैसे धनुषबान में भी होता है भी लगड़ा और string को थोड़ा सा कीचा हलका सा कीचा और छोड़ दिया सो दे chick अब थोड़ा सा जञा थिचों को छोड़ो तो जन्हादा तेजिज ज понятно है को पहोत जञादा तेज एक तम दुशमन को मारना है तो ऐसे पूरा खिंचना पड़ेगा पूरा जब खिंचेंगे तो एकक्तम तेज जाएगा जैसे जैसे आप उसका displacement बढ़ाएंगे वैसे वैसे restoring force भी बढ़ेगा बढ़ेगा तो डिरेक्टली proportional to x और इसलिए लिगेंगे कि restoring force is equal to proportionality constant यहां पर होता है के और यह जो प्रोपोर्शनलिटी कॉंस्टेंट है इसको का जाता है spring constant और स्प्रिंग कॉंस्टेंट या इसी को का जाता है फोर्स कॉंस्टेंट दोनों इसके नाम है या तो प्रिंग कॉंस्टेंट बोलो या फोर्स कॉंस्टेंट बोलो फोर्स कॉंस्टेंट आफ स्प्रिंग ऐसा भी इसको का जाता है तो यह है spring का understanding मतलब आगर हमने spring को बहुंद किया तो भी एक रेक्स नेगीटिव आएगा फिर से पूछ जोर से पूछ है तो एक पोजिटीव ही रहेगा ना है तो उसका डायेक्शन अलग है यह कहने का मतलब है उनका दोनों का डायेक्शन अलग-अलग है तर मतलब हमेशा एक माइनस ही नहीं लाएग यह कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है नहीं न ऐसा कुछ नहीं ना ऐसा कुछ कि सरो स्प्रिंग को और डॉप था वह पुछो क्या एक क्वेश्चन उसका और थर्ड लॉवे कि अच्छल न लिखना पहले कि एसर कि एसर लिखना कुछ लिखना भाल रव, लिखना ब प्रब मomez्ग में, ऱ फोर सकते हैं कि यह कॉश्चन नमबर पूर जो है यह इसी के उपर आधारित है कि हमारे पास डब्ल्यू टू डब्ल्यू और थ्री डब्ल्यू ऐसे वेट्स हमें दिये हुए है जो आइडेंटिकल स्प्रिंग्स को कनेक्ट किये हैं आइडेंटिकल स्प्रिंग्स का मतलब होता है कि उनका फोर्स कॉंस्टेंट सेम है तो यह ऐसे एक रॉड को हमने तीन स्प्रिंग्स लगा दिए ओके तो यह एक स्प्रिंग है यह एक स्प्रिंग है और यह स्प्रिंग है सबका फोर्स कॉंस्टेंट सेम है identical spring का मतलब उनका force constant सबका same अब इसको w लगा दिया इसको 2w इसको 3w तो दोस्तों आपको यह पता हो कि force अगर जादा होगा तो displacement भी जादा होगा तो सबसे जादा weight इसका है 3w का तो इसका elongation सबसे जादा होगा और यह इसका elongation थोड़ा कम होगा 2w का elongation कम होगा और जो w है उसका elongation और कम होगा ओके तो वहीं पूछाया है कि positions of weights from the rod are such that 3w will be farthest w will be farthest all will be same distance same distance नहीं है 2w farthest नहीं तो 3w is the farthest कुछ समझ में आया बोलो कि यह सर्थ यह सर्थ कहड़ा सर्थ कहड़ा है यह सर्वाइब है और कुंसे डाउटों बोलो नेक्स्ट कॉर्शन उन्यख मैं ब्रेकिंग स्ट मतलब्यूम यह लें लेंग टेंशन लेना है घ्य Nano present because we breaking strength तश्यमंद र्टिक हेजी मतलब का मतलब होता है थर्टी न्युटन थर्टी तो सुथी यह तो ठ्रीहंड्रेट न्यूटन मतलब थिरेंटेंट टेंशन है अच्छा थर्टी केजी वेट ऐसा लिखा जाता है तो उसका मतलब होता है कि थर्टी केजी मास का वेट नेक्सट अर्जन बोल क्लास बेस्ट क्षिटन में कंजर्वेशन ऑफ लिनियर मोमेंटम में पहला था कंजर्वेशन ऑफ लिनियर मोमेंटम इंपल्स यह बचा है ना चलो आज वही कंप्लीट करतें अब पहले यह करते हैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम करते पहले इधर द्हान दो अब जाएंगे आपके अब करते हैं कि दाउट्स में सारे ले लूँगा डॉन्ट वरी डाउट्स सारे हो जाएंगे आपके कंजर्वेशन ऑफ लिनियर मोमेंटम देखिएं कंजर्वेशन ऑफ लिनियर मोमेंटम को समझने के लिए हमें सबसे पहले न्यूटन के सेकेंड लॉग को पहले रिपीट करते हैं अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकेंड लॉग क्या है न्यूटन का सेगेंड लॉग दोस्त बोलो न्यूटन का सेगेंड लॉग है बोलो नो बोलो पोर्स इस डारेक्टली प्रपोर्शनल तो रेट अफ चेंज अफ मोमेंटम लिनियर मोमेंटम तो इसको हमने लिका था एफ इस इक्वेल्स टू क्या डीपी बाइडीटी है यह से डीपी बाइडीटी है ठीक है डीपी बाइडीटी चेंज इन मोमेंटम अपॉन चेंज इन टाइम चेंज इन मोमेंटम अपॉन चेंज इन टाइम तो दोस्तों अगर एक्स्टर्नल फोर्स जो एक्ट हो रहा है बाडी के उपर वो बाडी का मोमेंटम चेंज करता है अलोंग विट टाइम हां मोमेंटम बदलता है तो दोस्तों मुझे एक बात बता कि इस अगर एक्स्टर्नल फोर्स अगर जीरो है तो इसका मतलब हैं मतलब मोमेंटम अपान टाइं इस फोर्स फेल कि इस अगर इसके मतलब ट儿 इक्वर्स्टू सीरो चेंज कि इन मोमेंटम हुआ ही नहीं मतलब मोमेंटम बदला नहीं मोमेंटम बदला नहीं मतलब मोमेंटम कॉंजर्व रह गया कुछ बात समझें येस सर्ट कि जब अपने सिस्टिम का मोमेंटम बदला नहीं तो मोमेंटम अगर नहीं बदला तो इसका मतलब हुआ कि फोर्स आड्ड नहीं हो रहा है है फोर्स जीरो है मतलब मोमेंटम नहीं बदला मतलब initial momentum इक्वाल्स टू फाइनल मोमेंटम तो इधर लिख देते हैं कि इसका मतलब इनीशल और फाइनल मोमेंटम जो है मोमेंटम का फॉर्मूला क्या रहता है जनरली मास इन्टू विलॉसिटी इसका मतलब यह और मास और व्यलॉसिटी जो है मोमेंटम है मास उन्टू विलॉसिटी इसमें ऐसा हो सकता धि-शुरूरात में मास इतना था वेलॉसिटी इतना था आगे जाके ये इसको अपन M1 V1 या इनीशियल को अगर बोलना है तो M1 है ना V1 इनीशियल ओके ऐसा भी बोल सकता हूँ तो ये इनीशियल ही जैसा था अब फाइनल में शायद मास चेंज हो सकता है शायद वेलोसिटी चेंज हो सकती है लेकिन दोनों का product वो same रहेगा इसको कहते conservation of momentum बात समझ में आई कि किसी भी system के अंदर शुरुवात में किसी particular system को पहले consider करें हम तो उस पूरे system का momentum शुरुवात में जितना था फाइनली भी उतना ही रहेगा अगर उसमें बाहर से कोई फोर्सेस एक नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब कि अंदर एक इंटर्नली फोर्सेस हो सकते हैं और इसी लिए conservation of momentum का मतलब है कि external फोर्स अगर जीरो है तो मोमेंटम रहेगा इंटर्नली भले भी फोर्सेस लिख लो फटापट से तो इसको सॉल करते हैं और भी बोल दो शरीम पल्स अब लिखना क्या पड़ाना है क्या नहीं मैं बताता हूं थोड़ा धिरज रखते जाना नहीं सारों सॉल करते हैं इसलिए बोल रहा है कि अनिस्तु कम बोलते जाया है जितना चुप बैठे का उतना अच्छा है कि सिर्फ डाउट नंबर कौन से वह बोलते जाएं यह सर झाल अब देखो कंजर्वेशन आप लिनियर मोमेंटम में कुछ एक्जामपल्स लेंगे हम इसके अब इसके एक्जामपल्स को अच्छे से समझना होगा हमें यहां से सुनू लिखके हो गया कि एकना फटा फट लिखना है कि इसका पहला एक्जामपल है एक गन और बुलेट फिर से गन और बुलेट पर वापस आये हम ओके अब यह गन और बुलेट वाले सिस्टिम में पहले यह गन है और इसके अंदर बुलेट है अभी हमने बुलेट चलाई नहीं अभी बुलेट अंदर यह है कि अब जैसे ही हमने इसको घोड़ा दबा दिया ओके तो फायर करने के बाद अब क्या हुआ दोस्त तो कि इसमें से गोली चली कि ठीक है कि और गोली बाहर आ गई कि अब ध्यान से सुनना हां हिंधेक्ष में कि लैट इस केंसीडर देट गन्प्लस बुलेट एक अस्सीज्टीम एक पूरी सिस्टीम है क्या गन्flower क्डानों मिल कर एक सिस्टीम है अच Judas से सुनो नहीं गन्रेट इस प्लुलेट इसस सिस्टीम पहले दोनों रेस्ट पे थे तो यह इनीशील है और यह final है तो दोस initially gun और bullet दोनो rest पे है तो initially इनका जो momentum रहेगा P I क्या वो 0 है हाँ 0 है समझे initial momentum इसका कितना है 0 बहुत अच्छी बात अब final की बात करते है अब जैसे ही गोली चले तो अब उस system का एक पार्ट है bullet और दूसरा पार्ट है gun तो बिटा bullet जो आगे चली ये जो आगे चल रही है इसकी velocity है मानलो VB velocity of the bullet और इसका mass है मानलो MB और gun का जो mass है वो है M G और gun पीछे की तरफ recoil करती है तो उसकी velocity है VG तो ये तो मैं बता आता आपको कि जैसे ही अपन गोली चलाते है तो गोली चलाने पर बंदुक ऐसे थोड़े से पीछे आती है ना ये सार नो ठीक है तो उसको कुछ velocity मिलती है है पीछे की तरफ राइट तो जो सेकेंड केस में पूरे system का जो final momentum रहेगा वो कितना रहेगा तो वो रहेगा का momentum of the bullet plus momentum of the gun so momentum of the bullet कितना है दोस्तों में इन्टू वी एंबी बुलेट का momentum MBV मास इंटू और गन का मोमेंटम कितना दोस्तों कि एमजी इंटू वीजी हां एमजी वीजी लेख वो निगेट लेना जरूरी है निगेट जरूरी है ध्यान रखना और इसलिए माइनास एमजी वीजी इस एक लियर बोलो येस येस अब एकॉर्डिंग तू दो कंजर्वेशन लौ यहां पर गोली के ऊपर फोर्स गन ने अपनाई किया बाहर से किसने नहीं और इसलिए हम यहां पर देख रहे हैं कि जैसे ही ट्रगर होता है तो गोली बुलेट और गन इनके बीच में जो फोर्स है वो इंटर्वल फोर्स है और इसलिए मोमेंटम कैसा रहेगा और इसलिए इक वर्स टू प्रियर जो बनेगा जीरो इक वर्स टू एप माइनस एम जी इसलिए यह इदर आएगा तो आपका आवाज कट हो रहे हैं कि मेरी आवाज नहीं आरी क्या तो तो देखेंगे ने फिर से बताता हूं है तो इसलिए हमने प्रिया प्रिया इकवर्स टू प्रियर इसके कारेंट एक्टरनल फोर्स नहीं होने के कड़ंट प्याइक वर्स टू प्रियर और यह को मैंने कर दिया तो यह माइनस वाई सब्सक्राइब भी कट हो रही है फिर समझानों जीरो जीरो इकोल टू इसको इधर लेके आओ कि यह सर हो गया कि समझा कि यह सर कि लिख लो कि इसका ऐसा कोई दूसरा एक्जांपल दे सकते हो आप कि यह सर बोलो जब रुटता है तब अगर एक पीस वेस्ट को इसको जाना पड़ता है अगर एक पीस बाम का उड़के वेस्ट को गए तो उसको जाना पड़ता है ऑपसिट डिरेक्शन में कंजर्व करने के लिए ओके बढ़िया वेरी नाइस पड़ा पर लेगलां कि तर इसमें हमने वाइक्सेस पे जो फोर्से से वह कंसिडर नहीं किया न वाइक्सेस पे कहां पर फोर्से ग्रैविटेशनल फोर्से हाँ तो उसको हमने कंसिडर नहीं किया क्योंकि हम एक्स एक्सेस की बात कर रहे हैं इसलिए अग्स अग्स एक्जामपल लेते हैं दोस्तों इसमें और एक जो पूछा जाता है है तो यही चीज रॉकेट में हो सकती है ना रॉकेट में भी ग्रैविटी फ्री स्पेस में जनरली ही होता है कि मोमेंट्म रहेगा ग्रेविटी फ्री स्पेस में रॉकेट जितना फोर्स नीचे अपलाए करेगा उतना ही फोर्स उसके खुद के उपर उसको लगेगा है ना तो दोनों का मोमेंटम रह जाएगा ओके उसी तरीके से दोस्तों यह बॉब्म कि ब्लास्टिंग कि में भी ऐसा ही होगा कि इनीशियल मालो कि एक बॉंब है कि उसको एसी पिन रहती है ना तो चलो पिन निकाल दी जैसे पिन निकाल दी तो फटेगा तो इसके जितने टुकडे होंगे तो अगर हम यहां पर यह बॉंब औरीजिन पर है ऐसा अगर कंसिडर करें यह एक्स एक्स और यह वाय एक्स तो ऐसा मान लो कि इसके जितने भी टुकडे हुए मान लो कि अपन ऐसे मानते हैं कि इसके मजब इसके अच्छे एस यह तीन तुकडे हुए विए ओगे यह इसका पहला पार्ट है मास्1 मास् 2 मास् 3 लॉर संसे ब्रेज और भईया यॉस सरो ਹाँ अब ये पहले सें इधर जा रहा है और यह इधर झार है और यह में अलग-अलग दिशाओं में अलग-अलग सब्सक्राइब कि यह सब्सक्राइब कोई बताएगा मुझे क्या इट विल भी वेक्टर एडिशन आप पी वन प्लस पी टू प्लस पी थ्री तो एग्री कि यह सब्सक्राइब कॉंटिटी होने की कारेंट हमेशा ध्यान रखना है वेक्टर फॉर्म में ही लेना है और जब ऐसे तीन टुकड़े हुए हैं तो उस टाइम पे तो हंड्रेड परसेंट वेक्टर सी लेना है जब ऐसे दो टुकड़े हुँगे तो सिधा सिधा पॉजिटिव एक्स एक्स जिस नेगेटिव एक्स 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 तो कोई टेंशन नहीं है पिलस माइनस से चल जाता है है trilा लेकिन जब तीन टुकड़े होंगे तो हमेशा वेक्टर फॉर्म में करना पहले का मोमेंटम होगा M1 V1 वेक्टर फॉर्म में दूसरे का होगा दोस्तो M2 V2 और तीसरे का होगा M3 V3 इनका कॉंसा एडिशन वेक्टर एडिशन और कंजर्वेशन लॉग के अनुसार सब्सक्राइब मस्ट बी इक्वर्ज टू पी एफ तो जीरो एक्वर्ज टू एम वन वी वन प्लस एम टू वी टू प्लस एम थ्री वी थ्री बोलो बात समझे की नहीं समझे क्लियर है कि यह सर्थ कि इसमें कभी-कभी ऐसा भी किया जाता है कि इसी कोश्चन में ऐसे सब्सक्राइब दिक्कत करते हैं तो इसमें शाटकट करते हैं तो आप क्या बाचकट हो रही है सब्सक्राइब कि इसमें तो । इसमें शॉटकर कि आपको मैंने दिया है इसको कि कि अगर है कि क्या करने आपका है कि कि अगे कापोनेंट्स लेंगे एक सब्सक्राइब करेंगे अब अब आवज नहीं है आपका यह इसल मोमेंटम है ना सब्सक्राइब करेंट्स लेलो एक सांड वाइब फिर काले लो यह सर कंपोनेंट्स आपकी सब्सक्राइब करेंट्स लेलो यह जो कंपोनेंट्स हैं यह कंपोनेंट्स आप जीरो कर दो उससे पर आवाज नहीं सुने दे रहा फिर समझाने कोड़ अर्जुनारी आप कि सर्फ बहुत ब्रेक होगा रही है कैसे होगा यह अब आ रही है कि यह सर्थ मैं बोल रहा हूं कि जब हमें सारा मोमेंटम का एडिशन जिरो ही है ना अगर सारे मोमेंटम का एडिशन अगर जीरो ही है तो उनके अगर एक्स कंपोनेंट वाय कंपोनेंट लेंगे तो उनका एडिशन भी तो जीरो आना चाहिए है out किया ङी ये बात समझ में की कि नहीं वaghetti कि उनके सारे एक्स कंपोनच लेलो देखो । पहला मोमेंटुम जो है M1 We Won उसका एक्स कंपोनच लेलो वाइं कंपोन लेलो । रार्ट जो है M2 we2 उसका भी X component ले लो, Y component ले लो और तीसरा जो है M3V3 उसका भी X component ले लो, Y component ले लो और यह सारे components, summation of X component जीरो और summation of Y components भी जीरो बात समझ में आई कि लिया कि यह से इस तरीके से इसके भी कुश्चन्स आप कर सकेंगे बहुत आसानी से कुछ भी नहीं है इसके अंदर बिलकुल आसान है इस शाप्टर का तगड़ा प्रेक्टिस करो बिटा आज